नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आपको बताऊंगा फसलों में सल्फर का क्या महत्व है। कृषि में किसान भाई अधिकांशतः डीएपी, यूरिया एवं कभी-कभी म्यूरेट और पोटास का उपयोग करते हैं। सल्फर जो मृदा में पोषण में चौथा आवश्यक तत्व है, जिस पर किसान प्राय ध्यान नहीं देते हैं। फलस्वरूप मृदा में इस तत्व की व्यापक कमी देखी जा रही है। सल्फर एक है, लेकिन मृदा में इसके फायदे अनेक हैं। सल्फर कवकनाशी के रूप में भी काम करता है। सल्फर एक बहुत अच्छा फफूंदनाशक है जो कवक जनित बीमारियों जैसे powdery mildew, black spot, head scab, root scab और सभी प्रकार के रस्ट के नियंत्रण में काम में आता है। सल्फर उर्वरक के रूप में भी काम करता है। यदि खेत में सल्फर नहीं देते हैं तो पौधों में हरापन कम रहेगा और पौधों की बढ़वार कम रहेगी। सल्फर की कमी के कारण नई पत्तियां पीली पड़ जाती हैं और पत्तियों में क्लोरोफिल की कमी हो जाती है, जिसके कारण पौधे सुचारू रूप से भोजन नहीं बना पाते हैं। पौधे की बढ़वार रुक जाती है और नाइट्रोजन देने पर भी पौधे में पीलापन दूर नहीं होता है और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया रुक जाती है। सल्फर का उपयोग गेहूं, आलू, धान, मक्का, सोयाबीन, मटर, सरसों सभी तिलहनी, दलहनी सब्जियों एवं फलों में इसका उपयोग कर सकते हैं। किसान भाई सल्फर का उपयोग ज़रूर करें। एक साल में एक बार सल्फर का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। सल्फर पौधे की बढ़वार को बढ़ाता है और पौधे को मजबूत करता है। सल्फर के प्रयोग से पौधे में क्लोरोफिल का निर्माण होता है और पौधे सूर्य से ज़्यादा भोजन बनाते हैं और अच्छा विकास करते हैं। सल्फर का उपयोग कीटनाशक के रूप में भी कर सकते हैं। सभी प्रकार की मक्खियों का नियंत्रण, विशेषकर सफ़ेद मक्खी के नियंत्रण में बहुत अच्छा कारगर है। इसके अलावा सल्फर से कुछ थ्रिप्स का नियंत्रण भी कर सकते हैं। सल्फर का उपयोग पीजीआर यानी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के रूप में भी प्रयोग करते हैं, जिससे पौधे में क्लोरोफिल यानी हरापन बढ़ता है और पौधे को भोजन बनाने में भी मदद करता है। सल्फर फसलों में प्रोटीन के निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान है।
और पौधों में एंजाइमों की क्रियाशीलता को बढ़ाता है। तिलहनी फसलों में तेल की मात्रा का प्रतिशत बढ़ाता है। सल्फर की कमी के कारण खाद्यान्न फसलें अपेक्षाकृत देर से पकती है एवं बीज ढंग से परिपक्व नहीं हो पाते हैं। दलहनी फसलों में स्थित गांठें ढंग से विकसित नहीं हो पाती हैं। अब मैं आपको बताता हूँ सल्फर का उपयोग कितनी मात्रा में करना चाहिए। अनाज वाली फसलें जैसे गेहूँ, धान, मक्का में 25 से 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से तथा दलहनी फसलों जैसे चना, मूंग, मसूर, उड़द में 10 से 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर तथा तिलहनी फसलों में जैसे मूंगफली, सरसों, सूरजमुखी में 20 से 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और आलू व चारे वाली फसलों में 25 से 50 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से सल्फर का उपयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, आमतौर पर एनपीके, यूरिया और डीएपी के बारे में जानकारी होती है, लेकिन सल्फर, नाइट्रोजन और फास्फोरस और पोटेशियम के बाद चौथा ऐसा पोषक तत्व है जिसकी पौधे को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। ओरिजिनल सल्फर का रंग हल्का पीला होता है। सल्फर एक ऐसा है जो खाद के रूप में भी प्रयोग किया जा सकता है, कवकनाशी के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसके साथ ही प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर में भी इसका प्रयोग होता है और इसका प्रयोग कीटनाशक के रूप में भी प्रयोग किया जा सकता है।